नमस्कार, NewsClick की इस खास पेशकश में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करेंगे झारखंड में मजदूर आंदोलन की और हमारे साथ इस विषय पर बात करने के लिए मौजूद हैं सीटू के झारखंड के जनरल सेक्रेटरी प्रकाश विप्लव जी। आपका बहुत बहुत स्वागत।
आपका
तो झारखंड में जैसे सबसे ज़्यादा जो एक सेक्टर जो इसमें सबसे ज़्यादा काम होता है वो कोयला इंडस्ट्री है, तो उसकी इस वक्त क्या हालत है, किस मौजूदा क्राइसिस अगर कोई है तो किस मौजूदा क्राइसिस से गुजर रहा है?
देखिए, झारखंड तो झारखंड बनने से पहले जब यूनाइटेड बिहार था तब से ही वो एक इंडस्ट्रियल एरिया कहा जाता था। और केवल कोयला नहीं, झारखंड में आपको देश भर के जितने भी पब्लिक सेक्टर कारखाने हैं, झारखंड में 39 परसेंट पब्लिक सेक्टर कारखाने जो पूरे देश के हैं वो झारखंड में ही अवस्थित हैं, जिसमें कोयला एक प्रमुख इंडस्ट्री है। इसके अलावा स्टील, झारखंड में ही प्राइवेट सेक्टर में सबसे पहला स्टील का कारखाना लगा। फर्टिलाइज़र कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया का फर्टिलाइज़र का कारखाना, खाद का कारखाना सिंदरी में था जो अब बंद हो गया है। इसके अलावा बहुत सारे पब्लिक सेक्टर के कारखाने जो अब धीरे-धीरे बंद हो रहे हैं। पब्लिक सेक्टर के कारखानों के इर्द गिर्द जो है झारखंड की लगभग 60 परसेंट आबादी को रोजगार मिला हुआ था। वो कारखानों के इर्द गिर्द टेंपो चालक से लेके दुकानदार लोग, फैक्ट्री में तरह तरह के सप्लाई करने वाले लोग। और ये भी आश्चर्यजनक है कि झारखंड गवर्नमेंट का जो रेवेन्यू, राजस्व भी एक बड़ा हिस्सा जो है इन्हीं पब्लिक सेक्टर कारखानों से आता था। लेकिन ये जो 1990 से जो उदारीकरण की नीतियाँ चली हैं, इसका सबसे व्यापक और सबसे घातक प्रभाव जो है पब्लिक सेक्टर पर पड़ा है और झारखंड के कई पब्लिक सेक्टर उद्योग जो हैं वो बंद हो गए हैं। तांबा उद्योग पूरी तरीके से बंद हो गया, आपको बॉक्साइट का उद्योग लगभग 90 परसेंट बंद हो गया, जिसके चलते कई कारखाने जो हैं तांबा और बॉक्साइट के वो बंद हो गए हैं। जहाँ तक कोयला का सवाल है, कोल इंडस्ट्री में भी अब जो खदानें हैं वो धीरे-धीरे बंद हो रही हैं और अब निजी खदानें भी खुल रही हैं और प्रोडक्शन का ज़्यादा काम कोशिश हो रहा है कि निजी खदानों से किया जाए, लेकिन अभी भी कोयला क्षेत्र में पब्लिक सेक्टर का वर्चस्व है। और कोल इंडिया की जो तीन बड़ी कंपनियां हैं, Eastern Coal Field Limited ECL, CCL Central Coal Field Limited और बीसीसीएल। बीसीसीएल आपको कोक कोयले का, माने एक बहुत खास करके फर्नेस वगैरह में जो कोयले लगते हैं उसका एक बड़ा उत्पादन का सेंटर है वो धनबाद। तो तीनों कंपनियों में जो है काम तो हो रहा है, लेकिन परमानेंट वर्कर्स की संख्या काफ़ी घट रही है और ज़्यादातर काम आउटसोर्सिंग से और ठेकेदार मजदूरों से कराया जा रहा है।
जैसे कि आपने बताया कि परमानेंट जो मजदूर हैं उसकी संख्या और कॉन्ट्रैक्चुअल जो ठेके पे जो मजदूर काम करते हैं उनकी संख्या, मतलब ठेके वालों की बढ़ रही है, परमानेंट्स की कम हो रही है। तो इनके जो काम करने के तरीके, इनके जो काम करने की परिस्थितियां हैं और इनके काम का जिस तरीके से इनको वेजेस मिलता है, उसमें क्या फ़र्क है?
अभी एक सबसे बड़ी विडंबना है कि जो परमानेंट वर्कर हैं, अगर वो माइंस के अंदर जाते हैं, वो काम करके निकलते हैं और फिर सेकंड शिफ्ट की ड्यूटी में अगर कोई वो इसी काम को करने के लिए ठेकेदार मजदूर जाते हैं, सेम नेचर सेम जॉब, एक ही तरह का काम है, एक ही तरह का वो प्रोडक्शन भी करते हैं, वो लग कुछ ज़्यादा ही प्रोडक्शन करते हैं, लेकिन वेतन में भारी असमानता है। जहाँ सत्तर से अस्सी हज़ार रेगुलर एम्प्लॉय पाते हैं, वहाँ इनका कहीं छः हज़ार, कहीं आठ हज़ार, कहीं दस हज़ार। जहाँ अगर लड़ाई ज़्यादा है तो वो उस राज्य की न्यूनतम मजदूरी को लागू कराने में सफल हुए हैं। जहाँ लड़ाई ज़्यादा नहीं है वहाँ पर वो छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार में ही जो है वो कार्य करते हैं। और दूसरे जो सुविधाएं हैं, क्वार्टर की सुविधा या इन सुविधाओं से वो वंचित हैं, इवन मेडिकल एड ये सब की सुविधाओं से भी वंचित रहते हैं। तो ये परमानेंट वर्कर के मुकाबले ठेकेदार मजदूरों का एक भयानक शोषण जो हो रहा है। इसके लिए कोल इंडिया में काफ़ी लड़ाई लड़ी गई और एक हाई पावर कमेटी का भी निर्माण हुआ जिसमें सभी ट्रेड यूनियनों के प्रतिनिधि हैं कि वो अध्ययन करके उनके वेज में जो असमानता है बिटवीन लेबर, परमानेंट लेबर और कॉन्ट्रैक्टर लेबर के बीच जो वेज में असमानता है, इसको कैसे पूरा दूर किया जाए। लेकिन उस हाई पावर कमेटी को अभी तक कुछ अधिकार मिला नहीं, वो एक सिर्फ कमेटी बन के रह गई है।
जो मौजूदा गवर्नमेंट है, सरकार राज्य की भी और केंद्र की भी, इसका क्या नज़रिया है मज़दूरों के प्रति?
चाहे केंद्र की सरकार हो या राज्य की सरकार हो, वर्तमान में वो पूरे तरीके से श्रमिक विरोधी, मजदूर विरोधी हैं। जहाँ तक झारखंड के संदर्भ में है, अभी झारखंड में मोमेंटम झारखण्ड का के एक बड़ा अभियान कैंपेन चल रहा है। मोमेंटम झारखण्ड को लॉन्च करने के लिए राज्य के मुख्यमंत्री ने बॉम्बे, हैदराबाद, दिल्ली और कई हिंदुस्तान के कई बड़े शहरों का दौरा किया। केवल हिंदुस्तान नहीं, हिंदुस्तान से बाहर भी उन्होंने जर्मनी, अमेरिका और कई जगह गए कि हम झारखंड क्योंकि प्रचुर खनिज संपदा वाला राज्य है, जहाँ पर पूरे देश में खनिज संपदा का 39% जो है वहाँ पर उपलब्ध है, लेकिन अभी है कि उस खनिज संपदा को प्राइवेट में कैसे दिया जाए, इसके लिए झारखंड सरकार मोमेंटम झारखण्ड कर रही है और मुख्यमंत्री जी उन्हें काफ़ी अभियान चलाया, लेकिन उस इन्वेस्ट हो नहीं रहा है। मोमेंटम झारखण्ड को आगे बढ़ाने में अगर सबसे बड़ी भूमिका हो सकती थी, वो हो सकती थी वहाँ के पब्लिक सेक्टर की, क्योंकि पब्लिक सेक्टर में अब एशिया का सबसे बड़ा हैवी इंजीनियरिंग कॉरपोरेशन झारखंड में है, एचईसी, जिसको मदर ऑफ द इंडस्ट्री कहा गया, उद्योगों की माँ कहा गया। आज उसकी हालत बद से बदतर है।
जबकि वो एचईसी इसरो के लिए लॉन्चिंग पैड का निर्माण करता है। लेकिन momentum jharkhand के लिए जितने भी पब्लिक सेक्टर है, किसी को नोडल एजेंसी या किसी को वो शामिल नहीं किए। तो पब्लिक सेक्टर को इग्नोर करके झारखंड में momentum jharkhand जो है सक्सेसफुल नहीं हो सकता है। इसलिए हम लोगों ने ट्रेड यूनियन के लोगों ने कहा है कि momentum jharkhand का उद्देश्य झारखंड के औद्योगिकरण को माने बढ़ाना नहीं है, इसका गैर औद्योगिकरण करके यहाँ की खनिज संपदा को लूटना ही जो है वो झारखंड मोमेंटम का सबसे बड़ा उद्देश्य है।
तो अभी जो देश की लगभग सारी ट्रेड यूनियंस मिलकर नवंबर में एक महापड़ाव करने वाली हैं, इसके पीछे की क्या वजह है, क्यों इस प्रोग्राम को किया जा रहा है?
ये इसलिए किया जा रहा है कि भारत सरकार और जहाँ-जहाँ पर भी जो सरकार, राज्य सरकारें हैं, उनके एजेंडे में मजदूर नहीं है, मजदूर हाशिए पर चले गए हैं। झारखंड का मैं आपको उदाहरण दूंगा कि एक बड़ी संख्या वहाँ पर निर्माण मजदूरों की है और निर्माण मजदूरों के जो वेलफेयर फंड है, निर्माण मजदूरों के लिए उन्नीस सौ छियानवे का एक केंद्रीय कानून है जो निर्माण मजदूरों को 22 तरह की सुरक्षा छतरी प्रदान करता है। लेकिन वो कानून को झारखंड में बहुत देर में हम लोगों ने लड़ाई करके लागू कराया। उसके अनुसार कि जो भी कंस्ट्रक्शन का वर्क होगा, या प्राइवेट हो या गवर्नमेंट सेक्टर में हो, उस कॉस्ट का 1% जो है उस निर्माण मजदूरों के वेलफेयर फंड में जमा होगा। लेकिन अभी 1.5 अरब रुपया, 100 करोड़ से ज़्यादा, 150 करोड़ से ज़्यादा पैसे जमा हो गए हैं वेलफेयर फंड में, लेकिन वहाँ पर वो निर्माण मजदूरों का रजिस्ट्रेशन की प्रक्रिया इतनी पेचीदगी भरी है कि आम मजदूर जो अभी उन लोगों ने ऑनलाइन उसका रजिस्ट्रेशन शुरू किया है। यह हास्यास्पद है। झारखंड जहाँ की कोयला और बिजली सब कुछ है, बिजली सरप्लस होती है, लेकिन ग्रामीण इलाके में बिजली बारह-बारह घंटे नहीं रहती है। नेटवर्किंग जो अगर इंटरनेट का जो है कवरेज भी है, झारखंड के मात्र 65% एरिया में आंकड़ों के अनुसार कवरेज है, पूरा 35% एरिया नेट कवरेज के बाहर है। ऐसी स्थिति में ऑनलाइन अप्लाई कैसे होगा? हम लोगों ने एक बड़ा जुलूस श्रम मंत्रालय में पिछले दिनों 31 मई को किया था। हम लोगों ने कहा कि ऑनलाइन और ऑफलाइन दोनों प्रक्रिया जारी रख-, जारी रखी जाए, लेकिन वो अभी तक हुआ नहीं। इसके अलावा मिनिमम वेज, इतनी महंगाई बढ़ रही है, उस महंगाई के अनुरूप है आज पिछले तीन चार साढ़े तीन सालों से झारखंड सरकार ने मिनिमम वेज का निर्धारण नहीं किया है। हर चार साल में जो है, हर तीन साल में उसका पुनरीक्षण होना चाहिए, मिनिमम वेज का रिवीजन होना चाहिए, वो नहीं किया है। तो ये जो कई मुद्दे हैं जो मजदूरों में आक्रोश पैदा, मजदूरों को कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं है। एक ज़माने में वो तीस हज़ार का जो बीमा इंश्योरेंस होता था वो भी झारखंड में बंद हो गया है। और एक दूसरी बात है कि झारखंड के मजदूर जब आंदोलन कर रहे हैं, वैसे समय में उन मजदूरों के बीच डिवीजन करने के लिए, झारखंड एक ट्राइबल स्टेट है, और कॉन्स्टिट्यूशन के फाइव शेड्यूल के अनुसार झारखंड का एक बड़ा इलाका जो है फाइव शेड्यूल के अंतर्गत आता है। ज़मीन संबंधी कानून भी यूनाइटेड बिहार के ज़माने से वहाँ अलग अलग थे। संथाल परगना टेनेंसी एक्ट अलग है, छोटा नागपुर टेनेंसी एक्ट अलग है, जो वहाँ के ट्राइबल्स को, वहाँ के आदिवासियों को ज़मीन संबंधी विशेष अधिकार देता है। इवन पंचायत के जो एक्ट लागू हुआ, सेंट्रल एक्ट, वहाँ पर भी पंचायतों के लिए एक पेशा कानून अलग से बना हुआ, जो मेनली उसका उद्देश्य है कि वहाँ के आदिवासियों को सुरक्षा दी जाए। लेकिन ये सारे कानूनों का वायोलेशन हुआ। रघुवर सरकार ने S P T C N T act में संशोधन करके आदिवासियों की ज़मीन कैसे छीन कर बड़े कारपोरेट घरानों और पूंजीपतियों को दी जाए, इसका किया। काफ़ी बड़ा आंदोलन हुआ। सोशल सेक्टर के लोग, ट्रेड यूनियन के लोग, सभी राजनीतिक दल के लोग उसमें पड़े और सरकार को पीछे हटना पड़ा। तो ये अभी आदिवासियों के बीच एकता बनी। इस एकता को तोड़ने के लिए अभी उसने एक धर्मांतरण बिल सरकार ने ला दिया ताकि क्रिश्चियन आदिवासी और गैर क्रिश्चियन आदिवासियों के बीच विभाजन की रेखा खींची जाए। तो ये एक बड़ा हमला हो रहा है सांप्रदायिकता के नाम। अभी जो लिंचिंग की घटनाएं हुई, सबसे ज़्यादा घटनाएं लिंचिंग की वहाँ पर हुई, मॉब लिंचिंग की। इसके चलते वहाँ पर ग्रामीण क्षेत्रों में लोग गाय भैंस बेचने में डर रहे हैं, चाहे वो हिंदू कम्युनिटी के लोग हों या मुस्लिम कम्युनिटी के लोग हों। तो एक जो हमारा एक सद्भावनापूर्ण माहौल था मजदूरों के बीच, उसमें भी जो है सांप्रदायिक डिवीजन करने की कोशिश ये सरकार कर रही है। इससे मजदूरों में गुस्सा है। और केंद्र सरकार जो श्रम कानूनों में परिवर्तन कर रही है, राजस्थान मॉडल जो अपनाया गया, हड़बड़ में झारखंड में भी किया गया, फैक्ट्री को छोड़ दिया गया है कि फैक्ट्री इंस्पेक्टर नहीं जाएगा। फैक्ट्रियों को कहा गया है कि आप स्व सत्यापन कर लें, सेल्फ अटेस्ट अटेस्ट सेल्फ आप कर लें। तो अब वो फैक्ट्री में मिनिमम वेज है कि नहीं, सुरक्षा के मानक वहाँ लागू हैं कि नहीं, मजदूरों की क्या दशा है, कोई देखने वाला नहीं है। तो केंद्र सरकार की श्रमिक विरोधी नीतियाँ और जो श्रम कानूनों का जो सुरक्षा छतरी मजदूरों पर था उसको जो कमज़ोर किया जा रहा है, जो श्रम कानूनों में मालिक पक्षीय बदलाव किए जा रहे हैं, इसके खिलाफ मजदूरों में गुस्सा है। अभी सुप्रीम कोर्ट का जो डिसीजन आया है समान काम के लिए समान वेतन, वो वो हम लोगों ने हर लेबर डिपार्टमेंट में प्रदर्शन करके मैनेजमेंट को और विभागीय प्रमुख को हम लोगों ने मेमोरेंडम दिया, लेकिन इसमें वो कुछ कर नहीं रहे। तो इससे मजदूरों को अपना भविष्य बहुत अंधकार में लग रहा है। इससे लिए जब हम लोगों ने कॉल दिया कि नौ दस ग्यारह को हम महापड़ाव करेंगे दिल्ली में, तो मजदूरों में काफ़ी उत्साह है।
हमसे बातचीत करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।